नमस्ते दोस्तों, आज हम आपको एक शानदार सफर पर ले के जा रहे हैं। आज हम जा रहे हैं एक ऐसी जगह जो सिर्फ अपनी प्राकृतिक खुबसूर्ती के लिए ही नहीं, बल्कि अपने इतिहास और संस्कृती के लिए भी मशूर है। यहां की हर गली, हर नुकार एक कहानी कहती है। आधुनिक क्रांति तक पंजाब ने हर युग में अपनी चाप छोड़ी है जानते हैं इस धर्ती के पीछे की कहानी यहां की मिट्टी में इतिहास की खुश्बू बसी है सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर महाराजा रणजीत सिंह के शासनकाल तक हर युग ने पंजाब को एक नई पहचान दी है अंग्रेजों के राज से लेकर दर्दनाक विभाजन तक पंजाब ने हर चुनौती का सामना किया है और हर बार और मजबूत होकर उभरा है और फिर आधुनिक पंजाब के उदय तक यह राज निरंतर आगे बढ़ता रहा है इस सफर में हम कई महत्वपूर्ण पड़ाव देखेंगे तो तयार हो जाईए क्योंकि यह सफर आपको समय के अलग-अलग दौर से रूबरू कराएगा आज हम खोलेंगे पंजाब के इतिहास के पन्ने और देखेंगे कि कैसे यह जगह समय के साथ बदलती गई हर पन्ना एक नई कहानी हर मोड एक नया अनुभव हमारा सफर शुरू होता है लगभग 5,000 साल पहले से जब सिंधु घाटी सभ्यता अपने चरम पर थी यह सभ्यता जिसे दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक माना जाता है पंजाब सहित एक बहुत बड़े इलाके में फैली हुई थी पंजाब में हडपा जैसी महत्वपूर्ण पुरातात्विक जगहें प्राचीन काल में इसके महत्व का प्रमान है हडपा जो अब पाकिस्तान में है सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख केंद्र था और हमें यहां के लोगों के जीवन के बारे में जानकारी देता है यहां मिली कलाकृतियां, मुहरें और इमारतों के अवशेश बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग समरिध जीवन जीते थे हालांकि यह सभ्यता अंततह समाप्थ हो गई लेकिन इसने पंजाब की संस्कृति और इतिहास पर एक अमिट छाप छोड़ी हडपा से मिली मुहरें और मिट्टी के बरतन उस दौर की कला और शिल्प कौशल को दर्शाते हैं उन पर उकेरा गया लेक आज भी एक रहस्य बना हुआ है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कुशल व्यापारी भी थे जिनके मेसोपोटामिया जैसी दूर की सभ्यताओं से व्यापारिक संबंध थे उनके शहरों की योजना और निर्मान अद्वितिय थे घरों, सडकों और सार्वजनिक स्नानागारों की बनावट हमें उनकी उन्नत जीवन शैली की झलक देती है आज का पंजाब अपनी समरिध संस्कृती और परंपराओं के साथ सिंधु घाटी सभ्यता की विरासत को संजोय हुए है इसके त्योहार, नृत्य और संगीत उस प्राचीन विरासत को दर्शाते हैं पंजाब में एतिहासिक स्मारक, संग्रहालय और शैक्षनिक संस्थान इस सभ्यता के अध्ययन और संरक्षन में महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं आधुनिक पंजाब जहां प्राचीन और आधुनिक वास्तुकला का मेल है, इस बात का प्रमान है कि यह क्षेत्र समय के साथ कैसे विक्सित हुआ है यहां के लोग पारंपरिक शिल्प, खेती और दैनिक गतिविधियों में सनलग्न रहकर अपनी प्राचीन जड़ों से अपने जुडाव को दर्शाते हैं अपनी प्राचीन जड़ों और सम्रिध विरासत के साथ पंजाब की धर्ती आज भी उतनी ही जीवन्त और खूपसूरत है जितनी हजारों साल पहले थी सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के बाद पंजाब पर कई बड़े राज्यों का शासन रहा इस क्षेत्र ने कई महत्वपूर्ण एतिहासिक घटनाएं देखी और विभिन्न संस्कृतियों का संगम बना रहा इनमें सबसे प्रसिद्ध थे मौर्य और गुप्त सामराज्य दोनों सामराज्यों ने भारतिय इतिहास पर एक अमिट छाप छोड़ी और पंजाब के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई मौर्य सामराज्य के सबसे महान समराट चंद्रगुप्त मौर्य ने तीसरी शताबदी ईसा पूर्व में पंजाब को जीत लिया था उनकी जीत ने उत्तर भारत को एकी कृत किया और एक मजबूत प्रशासनिक धांचा स्थापित किया चंद्रगुप्त मौर्य के पोते अशोक महान ने बौध धर्म अपना लिया और इसे अपने पूरे सामराज्य में फैलाया अशोक के शासनकाल के दौरान पंजाब में बौध धर्म का विकास हुआ जिसमें कई स्थूप और विहारों का निर्मान हुआ गुप्त सामराज्य जिसे भारत का स्वर्णिम युग माना जाता है ने चौथी शताबदी ईस्वी में पंजाब पर शासन किया इस काल में कला, साहित्य, विज्ञान और गनित में उल्लेख निये प्रगती हुई गुप्त शासकों ने शिक्षा और संस्कृती को बरहावा दिया जिससे समाज में एक नई चेतना आई इस दोरान कला, साहित्य, विज्ञान और गनित का बहुत विकास हुआ आर्यभट और वराहमिहिर जैसे महान वैज्ञानिकों ने इस युग में महत्वपूर्ण योगदान दिया इन राज्यों के शासनकाल के दोरान, पंजाब व्यापार, संस्कृती और ग्यान का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया व्यापार मारगों के माध्यम से पंजाब ने न केवल भारत के अन्य हिस्सों बलकि विदेशी संस्कृतियों के साथ भी संपर्क स्थापित किये जिससे इस क्षेत्र की सम्रिध्धी और संस्कृतिक विविधता में व्रिध्धी हुई 18-वी शतापिदी में पंजाब में एक नई ताकत सामने आई सिख सामराज्ज महराजा रणजीत सिंग जिन्हें शेरे पंजाब भी कहा जाता है ने 1799 में लाहौर पर कबजा कर लिया और सिख सामराज्ज की शुरुवात की रणजीत सिंग एक बहुत बहादुर योध्धा और दूर दर्शी शासक थे उन्होंने पंजाब को एक मजबूत और अमीर राज्ज बना दिया उनके राज के दौरान सिख सामराज्ज बहुत फैला और उत्तर पश्चिम भारत के एक बड़े हिस्से पर राज करने लगा रणजीत सिंग ने सभी धर्मों को एक समान माना और अपने दर्बार में सब का स्वागत किया सेक्शन फाइम ब्रिटिश राज और फ्रीडम स्ट्रगल दो एंग्लो सिख युद्धों के बाद पंजाब को ब्रिटिश सामराज्ज में मिला लिया गया ब्रिटिश शासन ने पंजाब के लोगों की जीवन शैली, अर्थ व्यवस्था और राजनीती को बदल दिया बाकी भारत की तरह पंजाब के लोगों ने भी अंग्रेजों का विरोध किया और आजादी के लिए संघर्ष किया भगत सिंग, लाला लाजपत राय और उधम सिंग जैसे स्वतंतरता सेनानियों ने इस संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निफाई पंजाब के लोगों ने बहुत बलिदान दिया और भारत की आजादी में महत्वपूर्ण योगदान दिया A divided पंजाब 1937 में जब भारत आजाद हुआ तो उसे दो हिस्सों में बांट दिया गया भारत और पाकिस्तान पंजाब जो कभी एक था अब दो हिस्सों में बंट गया यह विभाजन बहुत दुखत था जिसमें बहुत से लोग मारे गए लाखों लोग बेघर हो गए और अपनी जान बचाने के लिए दूसरे देशों को भागना पड़ा पंजाब जहां यह विभाजन हुआ को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ सेक्शन 7 Modern Punjab, Progress and Challenges विभाजन के बाद पंजाब ने कई क्षेत्रों में महत्वपूर्ण प्रगती की है भारत में पंजाब अपनी खेती के लिए प्रसिद्ध है जहां जमीन बहुत उपजाओ है वहीं पाकिस्तान में पंजाब सबसे ज्यादा औद्योगी करण वाला राज्य है जो अर्थ व्यवस्था में योगदान देता है हालांकि पंजाब को आज भी कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है जो उसके विकास में बाधा बन रही है बेरोजगारी, गरीबी, नशा और पर्यावरण प्रदूशन जैसे मुद्दे बने हुए है इन चुनौतियों के बावजूद पंजाब के लोग मेहनती और जुझारू है जो हर बाधा का डटकर सामना करते है पंजाब अपनी जीवन्त और रंगीन संस्कृती के लिए जाना जाता है भांगडा और गिद्दा जैसे लोक नृत्य, स्वादिष्ट भोजन, जीवन्त त्योहार और यहां के लोगों का आतित्य पंजाबी संस्कृती की पहचान है पंजाबी भाशा और साहित्य भी बहुत सम्रिद्ध है गुरु नानक देव, बुल्ले शाह और शिव कुमार बटालवी जैसे महान, कवियों और लेखकों ने पंजाबी साहित्य को बहुत सम्रिद्ध किया है आज पंजाब एक ऐसे मोड पर खड़ा है जहां उसे फैसला लेना है एक तरफ यह राज्य अपनी प्राचीन परंपराओं और संस्कृती को बचाए रखना चाहता है और दूसरी तरफ इसे वैश्वी करण और आधुनिकी करण की चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है पंजाब के लोगों को शिक्षा, स्वास्थ सेवा, रोजगार और बुनियादी सुविधाओं की जरूरत है हाला की पंजाब के लोगों की कड़ी महनत और कभी हार न मानने वाला रवाईया हमें यकीन दिलाता है कि वे इन चुनोतियों से पार पालेंगे और एक उजवल भविश्य का निर्मान करेंगे सेक्षन दन, कंक्लूजन, इतिहास से प्रेरणा दोस्तों, पंजाब का इतिहास हमें बताता है कि ये भूमी, बहादुरी, त्याग और इंसानियत की जीत का प्रतीक है पुराने जमाने से लेकर आज तक पंजाब ने बहुत कुछ देखा है लेकिन हर बार ये राज्य और भी ताकतवर बन कर उभरा है आज, जब हम पंजाब के इतिहास को याद करते हैं, तो हमें सोचना चाहिए कि ये हमें क्या सीखाता है आपके हिसाब से पंजाब का इतना बड़ा इतिहास उसके भविश्य को कैसे बदल रहा है मैं आपसे कहूंगा कि आप पंजाब के इतिहास के बारे में और जाने और इस खूबसूरत राज्य की सम्रिध विरासत को समझने की कोशिश करें अगर इस वीडियो में कोई गलती हो तो कृपया हमें कमेंट्स में बताएं धन्यवाद